जय श्री राम प्यारे भक्तों, केवल एक बार प्रतिदिन ऐसे बोलने से आपको सभी पापों से, सभी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा, निसंदेह प्यारे भक्तों। और बहुत से इंसान तो ऐसे हैं, अगर उनको हम ये बोलें कि क्या आपको अपने पापों का फल चाहिए या पुण्यों का फल चाहिए, तो बहुत से बोलेंगे हमें तो अपने पुण्यों का फल चाहिए, पापों का नहीं चाहिए। बहुत अच्छी बात है प्यारे भक्तों, लेकिन थोड़ा सा सोचो, अगर आप पापों का फल नहीं लोगे और पुण्यों का फल लोगे तो ऐसा तो नहीं चल सकता। आपको ना पुण्य का फल चाहिए ना पाप का फल चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर पुण्य का फल आपको मिल गया तो अगले जन्म में फिर से मानव का शरीर मिलेगा, मानव का मिलेगा तो फिर से आपको मुक्ति नहीं मिलेगी। तो इसलिए आपको पाप और पुण्य दोनों ही नहीं लेने हैं। और करना क्या है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बिना नाम जप के कुछ भी करते हो, नाम जप करते रहो, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर प्रतिदिन आप ऐसा करेंगे तो समझ लो आपको सब पापों से छुटकारा मिल जाएगा। जो जितने भी जाने में अनजाने में गलत काम होते हैं, पाप होते हैं, जो समस्याएं होती हैं, उन सब से छुटकारा मिलेगा। लेकिन निश्चित ही निरंतरता से प्रतिदिन करना पड़ेगा। अगर एक दिन भी नागा कर दिया तो समझ लो वो हिसाब फिर आपका बन जाएगा पाप पुण्य का, कुछ ना कुछ हिसाब आपका इकट्ठा हो जाएगा और फिर उस हिसाब से आपको भुगतना पड़ेगा। प्रतिदिन अगर आप ऐसे बोलोगे को रात को जब आप सो, सोने से पहले आपको भगवान को प्रणाम करना है, परमपिता परमेश्वर या जिस भी भगवान को आप मानते हैं उसका नाम लें, उसको प्रणाम करें उसके चरणों में, और फिर उसको बोलना
मन के द्वारा बोलना है, वाणी से नहीं बोलना है, मन ही मन बोलना है।
है, हे परमपिता परमेश्वर, मैं अपने अच्छे बुरे सब कार्य तन मन धन मन वचन और कर्म से आपको अर्पण करता हूँ या करती हूँ। एक बार ऐसे बोल के और प्यारे भक्तों आप सो जाएं, बस एक सेकंड लगनी है। प्रतिदिन एक बार बोले तो आपके जो पाप हैं पुण्य हैं वो सब प्रभु के अर्पण हो जाएंगे। तो फिर वो जाने उसका काम जाने, ना आपको पुण्य का फल मिलेगा ना आपको पाप का फल मिलेगा, आपको मुक्ति मिलेगी। लेकिन करना प्रतिदिन पड़ेगा। ये नहीं है कि एक दिन कर लिया दस दिन नहीं, दस दिन कर लिया दो दिन ही नहीं। जिस दिन भी अगर आपका छूट गया छूट गया तो ये समझ लो कि फिर आपका वो अकाउंट में लिखा जाएगा भी आज ये हुआ था, तो उस हिसाब से आपको उसको भोगना पड़ेगा। और प्रतिदिन के प्रतिदिन अर्पण कर दिए तो इक्वल बैलेंस रहेगा जीरो।
तो आपको फिर जो है मुक्ति मिलेगी। उस हिसाब से आपको आगे के भोग मिलेंगे, क्या होगा वो भगवान जाने, लेकिन पाप पुण्य का फल आपको नहीं मिलेगा। और पाप और पुण्य जब दोनों अर्पण हो जाते हैं, दोनों सम हो जाते हैं, जब भी आपको मुक्ति मिलती है, अन्यथा मुक्ति नहीं मिलेगी। या तो वो भगवान का नाम जप इतना करो कि उसकी शरण में चले जाओ। बहुत सारे तरीके हैं ना मुक्ति लेने के, जो हमने आज ये बताया है, ये खाली आपको एक बार बोलना है रात को सोने से पहले, बस हो गया अर्पण भगवान के चरणों में सब कुछ, और आप निश्चिंत रहो। बस फिर तन मन धन मन कर्म वचन से मैं अपने पाप और पुण्य आपको अर्पण करता हूँ। आपका कोटि कोटि धन्यवाद। ऐसा कहकर आप सो जाओ। तो प्रेमी भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।